आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न में प्रयुक्त अक्षरों का मान कारण सहित निकालिए। पहला प्रश्न ले रहे हैं। इसमें तीन इसमें जो अक्षर दिए हुए हैं P plus P plus P और इसका योग आ रहा है क्यू पी। तो यहाँ हमें P और Q का मान निकालना है। तो हमारे पास कौन से अंक हैं जो यहाँ हम रख सकते हैं? शून्य से लेके नौ तक। तो P का मान हम सबसे पहले शून्य रखते हैं। तो देखिए शून्य जोड़ शून्य जोड़ शून्य, यहाँ शून्य आ जाता है। ये तो सही है, लेकिन फिर दहाई में कुछ भी नहीं आ रहा है तो P का मान शून्य नहीं हो सकता है। अब और कौन सा अंक हम ले सकते हैं? अब इसके बाद अगर हम एक लेते हैं तो एक जोड़ एक जोड़ एक, तीन हो जा रहा है, लेकिन हमें तो एक ही जो, जो P का मान हमने रखा वही आना चाहिए था, वो नहीं आ रहा है। दो रखेंगे, तीन रखेंगे, इस तरह से आप रख कर देखते जाइए। आप खुद से इसको एक एक अंक रख के और जोड़ते जाइए। अब इसके बाद हम लोग पांच रखते हैं, तो पांच जोड़ पांच जोड़ पांच पंद्रह आता है। तो देखिए इकाई में फिर पांच आ जा रहा है, यानी P आ जा रहा है। तो यहां पर हमारा P का मान हो गया पांच, और चूंकि पांच जोड़ पांच जोड़ पांच पंद्रह हुआ तो Q का मान आ गया, Q का मान एक आ गया। ये आपका पहला नंबर प्रश्न हो गया। इसी तरह से अब हम प्रश्न संख्या दो देख रहे हैं। A जोड़ तीन और यहां पर एक आ रहा है, तो हम ए की जगह क्या रख सकते हैं कि उसमें तीन जोड़ेंगे तो इकाई का अंक एक आएगा। तो यहां फिर हम शून्य से रखना शुरू करते हैं। एक, एक का मान शून्य रखेंगे, शून्य जोड़ तीन तो फिर तीन आएगा, दो तीन चार, इस तरह से आप रखते चले जाएं। अंत में हम देखेंगे कि क्या यहां क्या आ जाएगा, आठ। तो आठ और तीन ग्यारह होता है ना, तो एक ग्यारह का एक यहां पर सही आ गया। तो हमारा एक जगह क्या आ जा रहा है, आठ। चलिए इसके नीचे लिखते हैं इस तरह से।
प्रश्न संख्या दो। तो हमने देखा कि एक जगह हमने आठ रखा तो आठ और तीन ग्यारह हो गया और फिर हासिल एक हो गया। आ, एक जगह हमने आठ रखा, हासिल ए रख, आ, हासिल एक आ गया तो फिर एक और एक दो और फिर ये सही में आठ रखते हैं तो दस आ जाता है। इसका मतलब ए ए इक्वल टू एट हो जाएगा। ठीक है, अब तीसरा देख रहे हैं, तीसरा प्रश्न, पांच में हमें पी जोड़ना है, अर्थात पी के जगह कौन सा अंक रखें कि ये जोड़ की इकाई में दो आ जाए। तो आप बिल्कुल अच्छी तरह से जानते हैं कि पांच में अगर हम सात जोड़ेंगे तो बारह होता है, है ना। तो अगर p का मान हम यहाँ सात रखते हैं तो पांच जोड़ सात बारह हाथ में रहा, हासिल एक, चार तीन सात और एक हासिल जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा। अर्थात P का मान हमारा कितना आ गया सात और Q का मान आ गया आठ। चलिए इसी तरह से अब चौथा नंबर प्रश्न देख रहे हैं। P का मान क्या रखें कि उसे नौ में जोड़ने के बाद छह आ जाए। तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि नौ में हम क्या जोड़ें कि ये इकाई में छह आ जाएगा। नौ में अगर सात जोड़ते हैं तो नौ सात सोलह होता है। तो P का मान अगर हम यहाँ सात ले रहे हैं तो नौ सात सोलह का छह हाथ में रहा, हासिल एक। अब ये आठ नौ सत्रह और एक अट्ठारह, अर्थात आर का मान हो गया एक और Q का मान हो गया आठ। इन मानों को फिर से हम बैठा के एक बार चेक कर सकते हैं कि ये सही आ रहा है अथवा नहीं। आप खुद से ये कार्य करेंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पांच। यहां Q का मान क्या रखें कि उसमें सात जोड़ें तो उसकी इकाई में पांच आ जाए। तो कौन सा अंक हो सकता है? निश्चित रूप से Q का मान हमारा आठ होगा, हम जानते हैं, क्योंकि आठ और सात जोड़ते हैं तो पंद्रह आ जाता है। तो आठ और सात पंद्रह का यहाँ पांच हो गया, हासिल में एक हो गया। तो हमने Q का मान आठ लिया है तो इसमें एक हासिल जोड़ देंगे, आठ एक नौ। अब नौ में हम यहाँ क्या जोड़ें कि वो इकाई में चार आ जाए, तो क्या हो सकता है? नौ में पांच जोड़ेंगे, नौ पांच चौदह का चार हाथ में रहा, हासिल एक। और यहाँ छह में एक जोड़ दिए हासिल तो सात, और सात में फिर पांच जोड़े तो बारह, अर्थात ये हमारा आ गया Q बराबर आठ और P बराबर पांच।
प्रश्न संख्या छः P Q into P three और इसका गुणनफल है फाइव सेवन क्यू। आइए इसे गुना करते हैं। थ्री से क्यू किए थ्री क्यू, थ्री से पी किए थ्री पी और पुनः पी से क्यू पी क्यू और पी से पी पी स्क्वायर। इसे जोड़ते हैं तो ये हो गया three Q, three P plus P Q और पी स्क्वायर। अब हमें क्यू का मान, ऐसा मान बैठाना है कि तीन से उसे गुना करें तो जो संख्या है उसके इकाई में पुनः वही अंक आ जाए। तो हम देखते हैं कि ऐसे, ऐसा अंक सिर्फ शून्य और पाँच है, क्योंकि यहाँ अगर शून्य बैठाते हैं तो तीन से शून्य होगा तो ये शून्य हो जाएगा, और पाँच बैठाएंगे तो तीन पचे पंद्रह का ये पाँच आ जाएगा। तो क्यू का मान आ, या तो शून्य होगा या पाँच होगा। बारी बारी से दोनों मान बैठा के हम देखते हैं। तो स्थिति वन, पहली स्थिति में यदि क्यू बराबर शून्य होगा तो ऐसी स्थिति में ये three P plus P Q हमारा हो जाता है थ्री पी, और थ्री पी है तो यहाँ पी का मान हम, हमें ऐसा बैठाना है कि इसको तीन से गुना करें तो जो संख्या आए तो उसके इकाई अंक, इकाई अंक, उसके इकाई अंक में आ, सात आए। आ, तो हम बारी बारी से सभी अंकों को बैठा के देखेंगे शून्य को छोड़ के, क्योंकि नियम के अनुसार हमने क्यू का मान शून्य लिया है तो अब पी का मान शून्य नहीं ले सकते हैं। तो हम देखते हैं कि अगर हम नौ बैठाते हैं तो नौ तिहाई सत्ताईस, तो इकाई में सात आ जाता है। तो इसका मतलब है कि पी का मान नौ हो सकता है। लेकिन यहां देख रहे हैं पी स्क्वायर, तो पी का मान अगर नौ बैठाते हैं तो पी स्क्वायर हो जा रहा है इक्यासी, और इसका अर्थ यह है कि इसकी दहाई में आठ है। लेकिन यहां पर हम देख रहे हैं कि पी स्क्वायर में इधर सबसे बाईं ओर पाँच है, तो इसका अर्थ है कि ये पी का मान हम नौ नहीं ले सकते हैं, अर्थात क्यू का मान शून्य नहीं हो सकता है। अब दूसरी स्थिति लेते हैं, यदि क्यू इक्वल टू पाँच, तो ऐसी स्थिति में three P plus P Q, ये जो three P plus P Q है ये हमारा हो जा रहा है एट पी, और जब हम यहाँ पाँच लेते हैं तो तीन पचे पंद्रह का ये पाँच हो गया, शेष एक आ, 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 हासिल एक हो गया, तीन पचे पंद्रह का पाँच और हासिल एक हो गया, तो ये आ, इसमें जुड़ जाएगा एट पी प्लस वन। तो अब इसको में हमें पी का ऐसा मान बैठाना है कि इसके बराबर में जब जो संख्या आएगी उसके इकाई में, इकाई अंक में स्थान में सात आना चाहिए। तो हम देखते हैं कि p का मान अगर हम दो बैठाते हैं तो दो अठे सोलह और एक सत्रह, तो इकाई में सात आ गया।
और जब ये सत्रह हो गया तो एक हासिल चला गया इधर बाईं ओर, तो पी स्क्वायर प्लस वन है ना, एक इधर से हासिल चला गया था, ये वन हो गया। तो p का मान जब हम दो बैठाते हैं तो हम देखते हैं दो का घात दो, तो दो दूनी चार और एक पाँच, ये पाँच होता है और यहाँ भी पाँच है, अर्थात हमारा p का मान मिल गया दो और q का मान मिल गया पाँच। इन दोनों मानों को आप इस प्रश्न में बैठाकर खुद से भी वेरीफाई कर सकते हैं। प्रश्न संख्या आठ, पी क्यू इंटू थ्री और इसका गुणनफल आ रहा है आर पी क्यू। तो क्यू का मान ऐसा मान जिसको तीन से गुना करें तो जो संख्या है उसके इकाई में पुनः वही मान यानी वही अंक आ जाए। तो ऐसा अंक हमारा हो सकता है शून्य और पाँच, क्योंकि तीन से शून्य को करेंगे तो पुनः शून्य हो जाएगा और पाँच रखेंगे यहाँ तो तीन से पाँच करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, तो पुनः पाँच यहाँ इकाई में आ जा रहा है। अब हम देखते हैं कि कौन सा हो सकता है, शून्य होगा या पाँच होगा क्यू का मान। तो यदि स्थिति वन है, स्थिति वन, यदि Q is equal to शून्य, Q is equal to शून्य हो जाएगा तो ये थ्री पी हो जाएगा, थ्री पी और ये थ्री पी फिर आ, होगा आर पी। तो अब हम p का कौन सा मान बैठाएं कि उसको तीन से गुना करें तो पुनः जो संख्या आए उसके इकाई में पुनः वही अंक आ जाए। तो हम देख रहे हैं बारी बारी से सारे अंकों को बैठा के देखते हैं तो हम पाते हैं ये p का मान अगर हम पाँच बैठाते हैं तो पाँच तिहाई पंद्रह, यानी p पुनः यहाँ पर इकाई में पाँच आ जा रहा है। तो वैसी स्थिति में p हमारा हो गया पाँच और जब p हम पाँच रखते हैं तो r हमारा हो जाएगा एक, ठीक है। तो ये q is equal to शून्य हो गया, p is equal to पाँच, r is equal to one. अब दूसरी स्थिति भी देख लेते हैं, स्थिति दो। स्थिति दो, यदि q is equal to पाँच, अगर q is equal to पाँच होगा तो तीन पचे पंद्रह का यहाँ पाँच हो गया, एक हासिल हो गया, और इधर थ्री पी हो गया तो थ्री पी प्लस एक हासिल जोड़ दिए तो ये होना चाहिए आर पी।
अब यहाँ p का ऐसा मान बैठाना है जिसको तीन से गुना करके और उसमें एक जोड़ेंगे तो पुनः वही अंक आ जाए। लेकिन ऐसी कोई भी अंक नहीं है जिसे तीन से गुना करके एक जोड़ेंगे तो पुनः जो संख्या आए उसके इकाई में वही अंक आए। अतः q equal to पाँच नहीं हो सकता है। तो हमारा मान निकल गया p equal to पाँच, r equal to one और q equal to शून्य। आप इसे पुनः आप इस प्रश्न में बैठाकर वेरीफाई कर सकते हैं। प्रश्न संख्या नौ, पी क्यू इंटू सिक्स। तो Q का क्या मान लें कि छः से गुना करें तो पुनः वो वही अंक आ जाए। तो ऐसा अंक क्या हो सकता है? एक तो हमारा शून्य हो सकता है, छः से शून्य को करेंगे तो फिर शून्य आ जाएगा। उसके बाद अगर हम एक लेते हैं तो छः एका छः, ये नहीं होगा। अगर दो लेते हैं तो दो छक बारह, तो यहाँ इकाई में फिर वही आ गया क्यू, तो ये दो हो सकता है। आ, तीन लेंगे अगर तो छः तिहाई अट्ठारह नहीं होता है, और अगर चार लेते हैं तो छः चौके चौबीस, फिर से आ गया ये वही अंक आ गया इकाई में। और अगर छः लेंगे तो छः छक छत्तीस, तो ये फिर वही अंक आ गया, तो ये हो गया छः। इसके बाद सात आठ नौ लेके देखेंगे वो नहीं आएंगे। अब हम एक एक स्थिति पर विचार करते हैं। अगर Q का मान हम शून्य लेंगे तो ये छः से शून्य करेंगे तो ये शून्य हो जाएगा, लेकिन छः पी क्या हो जाएगा? अगर Q अगर Q equal to शून्य तो छः पी बराबर आ, क्या हो गया, ये Q और Q होना चाहिए। लेकिन Q Q क्या हो गया, शून्य शून्य। अगर हम Q शून्य ले रहे हैं तो ये हमें P का मान, चूंकि हम Q का शून्य ले चुके हैं तो कोई दूसरा अंक लेना होगा, तो ऐसा कोई अंक नहीं है जिसको छः से मल्टीप्लाई करें तो शून्य आए, तो ये नहीं हो सकता है। अब Q का मान दो देख लेके देखते हैं तो ये हो जाएगा हमारा छः दूनी बारह का यहाँ पर दो हो गया, एक हासिल हो गया, यानी six P plus one equal to ये क्यू क्यू होना चाहिए, अर्थात क्यू क्यू अर्थात ये होना चाहिए हमारा आ, दो दो यानी बाईस। तो ऐसे कोई भी अंक नहीं है जिसको छह से हम गुना करें और एक जोड़ें तो बाईस हो। तो ये भी नहीं हो सकता है। अब इसके बाद हम q equal to चार लेते हैं। तो ये छः चौ छः चौके चौबीस का चार होगा, हासिल हो जाएगा दो। तो छः पी प्लस दो और यहाँ होना चाहिए ये चार चार चौवालीस। तो यहाँ हम देख रहे हैं P का मान अगर सात लेते हैं तो सात छक बयालीस और दो चौवालीस। तो यहाँ हमारा P का मान आ जा रहा है, P का मान सात। अर्थात हमारे यहाँ Q का मान चार और P का मान सात निकल गया। छह बैठाकर भी आप देख लेंगे तो वो वहाँ लागू नहीं होगा। तो इसलिए हमारा Q का मान चार हो गया और P का मान सात हो गया। प्रश्न संख्या दस, Q P into P Q, ये है Q R Q। आइए इसे गुना करके देखते हैं। तो ये हमारा गुणनफल आता है इधर से Q P Q square plus P square, इधर है सबसे बाईं ओर पी क्यू। तो क्यू पी करने के बाद ये इकाई में क्यू आता है, तो इसका अर्थ है कि P हमारा सिर्फ एक हो सकता है और कोई दूसरा अंक नहीं हो सकता है। अब इधर देख रहे हैं ये बीच वाली जो अंक है Q square plus P square R equal to R, तो P तो हमने एक निकाल लिया था तो ये एक हो गया। तो ऐसी स्थिति में ये R एक अंक है, तो Q का सिर्फ दो लेने से ही R एक अंक में आएगा, क्योंकि तीन या उससे ज्यादा लेने से ये क्या हो गया, तीन तिहाई नौ और एक दस, दो अंक ये संख्या बन जा रही है। लेकिन यहाँ एक अंक है और हम Q का मान एक नहीं ले सकते हैं क्योंकि आ, P का मान एक ले चुके हैं और Q का मान शून्य भी नहीं हो सकता है क्योंकि नियम के अनुसार हम जानते हैं कि सबसे बाईं ओर शून्य नहीं हो सकता है। तो इसका अर्थ है Q का मान है दो और इस तरह से ये दो दूना चार और एक पांच, तो R का मान आ गया पांच। इस तरह से P का मान एक, Q का मान दो और R का मान पांच है। प्रश्न संख्या ग्यारह, यहां P Q into six और R, इसका गुणनफल आ रहा है R छह आठ।
यहाँ हम देख रहे हैं कि Q का मान या तो तीन होगा या आठ होगा, क्योंकि छह तिहाई अठारह और छह अठे अड़तालीस, दोनों ही मामले में इकाई में आठ आता है। तो हम चेक करते हैं कि कौन सा होगा। तो यदि Q बराबर तीन आता है तो इसका मतलब ये होता है कि ये छह गुना P और इधर से एक हासिल आएगा अर्थात सिक्स पी प्लस वन ये जो संख्या आएगी इसका इकाई अंक हमारा छह आना चाहिए। तो यहाँ p का कोई ऐसा मान नहीं है जिसको छह से गुना करने के बाद एक जोड़ें तो फिर इकाई में छह आए। तो इसलिए ये q बराबर तीन नहीं होगा। तो अब q बराबर एट देखते हैं। तो इस स्थिति में ये 6p और यहाँ से छह अठे अड़तालीस करेंगे तो चार हासिल जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स पी प्लस फोर और इसके इकाई में आना चाहिए छह। तो यहाँ अगर हम सात रखते हैं तो छह सते बयालीस और चार छियालीस, तो इकाई में छह आ जाता है। इस प्रकार हमारा p बराबर सात आ गया, q बराबर आठ हो गया।